सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चलदृश्यम प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम। मित्रों, अष्टाध्यायीभाष्य-प्रथमावृत्तिः तृतीयः अध्यायः तृतीयः पादः, कक्षा संख्या 65 को आज हम पढ़ेंगे। 64 कक्षाएं हमने पढ़ ली हैं तीसरे अध्याय की। अधिक जानकारी के लिए आप सभी पाठक इन व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। चलिएगा, गत कक्षा में मैंने आपको यहाँ तक पढ़ा दिया था, 40वें सूत्र तक हस्तादाने चेरस्ते। आज की कक्षा में आगे पढ़ना आरंभ करते हैं। आप अपनी पुस्तक को खोल लीजिएगा, पुस्तक को ओपन कीजिएगा। निवास चिति शरीरोपसमाधानेष्वादेश्च कः। निवास धानेषु इति सप्तमी विभक्ति बहुवचनान्तम, आदेः षष्ठी विभक्ति एकवचनान्तं, च अव्ययपदं, कः प्रथमा विभक्ति एकवचनान्तम। समासः। निवासश्च चितिश्च शरीरं च उपसमाधानं च निवासचित शरीरोपसमाधानानि तेषु निवासचित शरीरोपसमाधानेषु इतरेतर योग द्वंद्वः, इतरेतर योग द्वंद्व समास हो गया। अनुवृत्ति ही चेह, चेह की ऊपर से अनुवृत्ति आ रही है ऊपर वाले सूत्र से। अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्च, इनकी भी अनुवृत्ति आ रही है। अब यहाँ पर आगे थोड़ा सा गुरुजी इस सूत्र के अंदर कुछ शब्द आए हैं, उनका अर्थ बता रहे हैं। कहते हैं निवसन्त्यस्मिन्निति निवासः, जहां पर लोग रहते हैं उसको निवास कहते हैं। लोग रहते हैं, प्राणी रहते हैं, तो उसे स्थान को निवास कहते हैं। चीयते सौ चिति, जिसका चयन किया जाता है उसको चिति बोलते हैं। चिति यहाँ पर मुख्य रूप से यज्ञ की वेदी आदि को बताया गया है। राशिकरणम उपसमाधानम, किसी भी पदार्थ को इकट्ठा करना उसको कहा है उपसमाधानम। ठीक है। शरीरम शब्द आप जानते हैं, शरीर तो ये है ही बॉडी।
अर्थः। निवास, चिति, शरीर, उपसमाधान इत्येतेष्वर्थेषु चिय धातोर्घञ प्रत्ययो भवति, धातोरादेशश्च ककारादेशो भवति कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायां भावे च। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं निवास, स्थिति, शरीर, उपसमाधान, इन अर्थों में, माने इन अर्थों को कहने के लिए ची धातु से घई प्रत्यय होता है और साथ साथ में धातु माने ची धातु है तो ची धातु के आदि वर्ण को ककार माने का आदेश हो जाता है, च को क हो जाता है। कर्तृ भिन्न कारक के संज्ञायाम भावे च, ऊपर वाला हो जा रहा कर्ता भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव में। आइएगा उदाहरण देते हैं यहाँ पर निवास, निवास का देते हैं एषोस्य निकाय, यह इसका निकाया माने निवास स्थान है, ठीक है। तो निकाय सरल है भी। और चिति में आका आकायम अग्निम चिन्वीता, ठीक है, तो इसमें आकायम उदाहरण है ये, ठीक है। और शरीरम अनित्य काय अकायम ब्रह्मा, ठीक है, तो यहाँ पर ये अकाय और अनित्य काय, ये काय काय दिया है, काय उदाहरण है इसका। यहाँ पर अकायम नहीं समास करके और दे दिया है अकायम ब्रह्म उदाहरण है। उपसमाधानम महान फल निकाय, माने फलों का बहुत बड़ा समूह, ठीक है। अब देखिए एषो अस्य निकाय, तो निकाया का अर्थ होगा निवास। आकायम अग्नि चिन्ह अग्निम चिन्वित, ये क्या है, चिति हो गई है। आकायम माने आकाय रूपी जो चिति को चयन करो, ठीक है, तो ये चिति को कहा जा रहा है। शरीर में अनित्य काय, जो शरीर होता है वो अनित्य होता है, आज है कल नहीं होगा। और अकायम ब्रह्म, यहाँ पर ये अकाय माने जो ब्रह्म होता है वो शरीर रहित होता है, तो यहाँ पर भी शरीर को कहा जा रहा है, शरीर का निषेध, शरीर को निषेध रूप में कहा जा रहा है, ठीक है। चलिएगा, तो इसमें कुछ भी विशेष नहीं है, सरल है। जैसे यहाँ पर क्या है, नी है, नी पूर्वक ची धातु है, घई प्रत्यय हो गया और ची के चक उक्का हो गया तो ने क्या ने की और वृद्धि हो जाएगी, आयादेश हो जाएगा, निकाया बन जाएगा। ऐसे यहाँ पर आंग पूर्वक है, आंग पूर्व बन जाए आ कायम अग्निम, ये द्वितीय है इसका, तो ये द्वितीय विभक्ति आ जाएगी। हम शरीरम में अनित्य काया, तो इसमें पहले काय बन जाएगा, फिर अनित्य के साथ में समास हो जाएगा, अनित्यश्चासौ कायश्च अनित्य काय।
काय, यहाँ पर कोई नहीं अकायम, यहाँ पर काय तो न विद्यते कायम यस्य सः तत् ब्रह्म अकायम। तो ये ब्रह्म का विशेषण है तो यहाँ बहुव्रीहि समास हो जाएगा, पहले काय शब्द बना लेंगे तब, ठीक है? ये अर्थ आपको बता दिया और यहाँ पर ये दिया है, फल महान फल निकाया तो पहले निकाय बना लेंगे निपूर्व अच्छी धातु से नहीं वो निकाय बन जाएगा, फिर फलानाम निकाय, फल निकाय, फलों का समूह ढेर। बाकी इसमें कुछ भी नहीं है, सरल है, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ सब कुछ, वो मैंने हिंदी बता दिया आपको, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर कर्मधारय समास होगा, पहले काय बना करके नित्य के साथ में कर्मधारय तत्पुरुष समास होगा, और यहाँ पर काय बना करके ब्रह्म के साथ में बहुव्रीहि समास होगा। न विद्यते कायः यस्य ब्रह्मणः तद ब्रह्म अकायम ब्रह्म, ठीक है। तो हमें समास तो नहीं करना है, मुख्य रूप से हमें काय बनाना है यहाँ पर, ठीक है। चलिएगा, ये हो गया, आगे आ जाइए। संघे चान उत्तराधारिये, संघे सप्तमी व्यक्ति ही एक वचनांतम च अव्ययपदम, अनौत्तराधर्ये सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम समासः, उत्तरे च अधरे च उत्तराधराः, ठीक है। इत, इतरेतर योग द्वंद्वः, द्वंद्व होगा तेषाम अर्थात उत्तराधरेषाम भावः औत्तराधर्यम। तो या उत्तराधराणाम भावः तेषाम भावः औत्तराधर्यम, यहाँ पर शय प्रत्यय हो जाता है, उत्तराधर शब्द से शय प्रत्यय हो जाएगा भाव अर्थ को कहने के लिए, भाव माने ऊपर नीचा ऊंचा नीचा कहने के लिए, ठीक है। ना उत्तराधर्यम अनउत्तराधर्यम तस्मिन अनउत्तराधर्य, ये नहीं तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, शय प्रत्यय होगा, कौन सा प्रत्यय होगा बस इतना ही जान लीजिएगा, शय प्रत्यय होता है भाव में, भाव में माने पन को कहने के लिए, हिंदी में जिसमें पन लगाते हैं, जैसे मनुष्यपन है, ठंडापन गर्मपन, तो पन भाव कहने के लिए, ठीक है, ऊंचा नीचा पन बताने के लिए। तो यहाँ पर शय प्रत्यय होकर के वृद्धि आदि होकर के वो आगे आप देखेंगे चौथे अध्याय में, तो अभी इतना ही समझ लीजिएगा, भाव अर्थ में यहाँ पर शय प्रत्यय हुआ है इस शब्द की व्युत्पत्ति में। तो औत्तराधर्यम का अर्थ हो गया ऊंचा नीचापन, उसका निषेध कर रहे हैं ऊंचा नीचापन का, ना औत्तराधर्यम अनौत्तराधर्यम तस्मिन अनौत्तराधर्य।
चलिए, ये हो गया। अनुवृत्ति आदेश कहा चेह अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्च, इनकी अनुवृत्ति आती है। अर्थ अनौत्तराधर्ये संघे वाच्ये चिय धातोर्घई प्रत्ययो भवति, आदेश चकारस्य स्थाने ककारादेशोऽपि भवति कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायां विषये भावे च। कहते हैं अनौत्तराधर्ये संघे वाच्ये, अनौत्तराधर्ये माने ऊंचा नीचा, ठीक है। अभी हिंदी में समझाएं गुरुजी, अभी पहले इतना ही समझ ले। ऊंचे नीचे का के, के भाव को छोड़ करके कैसा संघ है माने समूह की प्रतीति हो रही हो, ऐसा समूह जिसमें ऊंचा और नीचे के द्वारा कोई भाव नहीं होना चाहिए, तो ऐसे संघ को बताने के लिए चिय धातु से घई प्रत्यय होता है और चिय के आदि चकार को कका स्थान में ककार आदेश हो जाता है, कर्ता भिन्न कारक संज्ञा संज्ञा विषय में और भाव में। उदाहरण दिया यहाँ पर, भिक्षुक निकाय, ब्राह्मण निकाय, वैयाकरण निकाय। भिक्षुकों का समूह संघ, ब्राह्मण निकाय ब्राह्मणों का संघ समूह, वैयाकरण निकाय वैयाकरणों का समूह टोली। अब गुरुजी की हिंदी पढ़ते हैं तो आपको सौ प्रतिशत समझ में आएगा, क्योंकि अब देखिएगा यहां से पढ़ना है आपको। प्राणियों के समुदाय को संघ कहा जाता है, ठीक है। प्राणियों का जो समुदाय होता है उसको संघ कहा जाता है। जैसे आजकल भी बहुत सारे संघ हैं। कर्तृ भिन्न कारक संज्ञा में, कर्ता भिन्न कारक संज्ञा, अच्छा ये तो हो गया, सॉरी। वह दो प्रकार से बनता है। जो समूह है वो लोक में दो प्रकार से समूह बनते हैं। एक धर्म के अन्वय से बनता है, माने एक प्रकार के गुणों से, धर्म माने एक प्रकार के गुणों को धारण करने से, एक प्रकार के गुणों को धारण करने वाले लोगों का संघ होता है, समूह होता है, ठीक है, माने गुणों के कारण से समूह का वितरण होता है। तथा दूसरा ऊपर नीचे बैठने से, माने समाज में एक ऐसी स्थिति जैसे गुरु ऊपर बैठते हैं, शिष्य नीचे बैठते हैं, राजा ऊपर बैठता है, प्रजा नीचे बैठती है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से समूहों का आ, आ, समूह का अर्थ निकल के आता है। समूह इस प्रकार से वर्तमान व्यवहृत होते हैं।
सूत्र में अउत्तराधर्य मन ऊपर नीचे स्थित होने का प्रतिषेध होने प्रतिषेध कर दिया। एक धर्मान्वय से बनने वाले संघ का ग्रहण यहाँ किया गया है। माने एक धर्मान्वय, माने एक धर्म, एक प्रकार के गुणों को धारण करने वाले लोगों का समूह को संघ कहा गया है यहाँ पर। तो दूसरे प्रकार से भी संघ बनता है, पर उसका तो निषेध कर दिया। भिक्षुक निकाय, भिक्षुओं का समुदाय। अब भिक्षु माने जिनके अंदर भिक्षु ये वास्तव में कौन से भिक्षु हैं जो ये आ, एक प्रकार से आ, जो भीख मांगने वाले भिक्षु है। क्या है? भिक्षा मांगने वाले भिक्षु। तो वो भीख मांगना जिन जिनके अंदर गुण होता है वो टोली बना लेते हैं। तो भिक्षुओं का समुदाय वो ये एक धर्म माने गुण से है, सभी एक ही कैटेगरी के हैं ऐसे धर्म। और ब्राह्मण निकाय, ब्राह्मणों का समुदाय, ऐसे ही ब्राह्मण अर्थात जो वेद विद्या आदि को पढ़ते पढ़ाते हैं, यज्ञ आदि करते कराते हैं, उनका समूह, ये भी एक प्रकार का गुण है, ठीक है। और वैयाकरण निकाय, माने वैयाकरण जो व्याकरण को पढ़ाने वाले या व्याकरण को पढ़ने वाले लोग हैं, तो ये भी एक गुण है, धर्म है। धर्म के कारण से ये समूह बने हुए हैं। यहाँ पर बताया पहले निकाय बना लेंगे, निकाय बनाकर पीछे षष्ठी समास कर देंगे भिक्षुक आदि के साथ में। तो क्या करेंगे यहाँ पर पहले निकाय बन गया आराम से, और भिक्षुका नाम निकाया, भिक्षुक निकाया, ब्राह्मणा नाम निकाय, ब्राह्मण निकाय, वैयाकरणा नाम निकाय, वैयाकरण निकाय, षष्ठी समास हो जाएगा। चलिएगा, बहुत सुंदर, आगे आ जाइएगा। कर्म व्यतिहारेण च स्त्रियाम, कर्म व्यतिहारे सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, अणच प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम, स्त्रियाम सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम। समासः कर्मणो व्यतिहारः, कर्म व्यतिहारः, तस्मिन् कर्म व्यतिहारे, कर्म का व्यतिहार, व्यतिहार माने अदला बदली, अदला बदली एक दूसरे का करना, ठीक है। तो कर्म का व्यतिहार माने क्रिया का व्यवहार, कर्म माने कर्म का अर्थ है क्रिया, क्रिया का व्यतिहार, क्रिया की अदला बदली, ठीक है। तो ये होगा षष्ठी तत्पुरुष समास हो गया इसमें। अनुवृत्ति अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्चन की अनुवृत्ति आ रही है जी।
चलिएगा, आगे आ जाइएगा। अर्थ, कर्म व्यतिहारे गम्यमाने स्त्रियाम अविधेयायां धातोर्णच प्रत्ययो भवति कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायां भावे च। कहते हैं कर्म व्यतिहार माने क्रिया किए अदला बदली, क्रिया के व्यतिहार में गम्यमान होने पर स्त्रियाम अविधेयायाम, और जो शब्द है वो स्त्रीलिंग की विवक्षा वाला हो तो स्त्रीलिंग के अविधेय होने पर धातु से अणच प्रत्यय भवती, अणच प्रत्यय हो जाता है कर्ता भिन्न कारक संज्ञा में और भाव में। उदाहरण दिया है व्यावक्रोशी, व्यावलेखी, व्यावहासी। इनका अर्थ भी देख लेते हैं और ये क्या है, इनकी सिद्धियां भी गुरुजी ने नीचे दी हैं, ठीक है। ये शब्द कैसे हैं, स्त्रीलिंग है, ये गीवंत हैं, ये सारे स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग शब्द स्त्रीलिंग होना चाहिए तब होगा, ठीक है। आइएगा, ये देखिएगा, ये है व्यावक्रोशी का अर्थ है आपस में चिल्लाना, माने एक दूसरे को देख करके चिल्लाना है। तो अदला बदली, उसने चिल्लाया फिर इसने चिल्लाया और इसको देख करके उसने चिल्लाया, वैसा ही, ठीक है। कृष, ये कृष धातु है, उपादय धातुवा कर्म व्यतिहारे अणच स्त्रियाम से प्रत्यय परश्च अणच प्रत्यय हो गया, तो ये कुरुष और अणच हो गया, ठीक है। सुगंत लघु पदस्य से गुण होकर के क्रोश बन गया और ये अ बचेगा इसका, ठीक है। ये क्रोश बन गया। अब क्या करना है आपको, अब क्रोश है और यहाँ पर क्या है, वी और अब पूर्वक यहाँ पर प्रयोग है, तो वी और अब पूर्वक है तो यहाँ फिर बी और अब के साथ में कुगति प्रादय से समास हो जाएगा। क्या कुगति प्रादय से यहाँ पर ये प्रादि है तो आ, इनका समास हो जाएगा। इको अणची से यण आदेश हो जाएगा, वी को ई को या, तो व्यावा व्यावक्रोश बन गया। अब ये क्या अणयन अणच प्रत्यांत बन गया। अब क्या होता है, अणच प्रत्यांत बनने पर व्यवक्रोश बन गया। अब अणचा स्त्रियामयी, ये एक पांचवें अध्याय के चौथे पाद का सूत्र है। ये क्या कहता है, यदि अणच प्रत्यांत शब्द स्त्रीलिंग का विधेय हो तो उससे स्वार्थ में ही, मानो कोई अर्थ विशेष नहीं, उसी के अर्थ को कहने के लिए ऐ प्रत्यय होता है। क्या होता है, ऐ प्रत्यय। इसका अर्थ दिखा देता हूं मैं आपको, देखिएगा। पांचवें अध्याय के चौथे पाद का एक चौदहवां सूत्र है।
णचा स्त्रियाम, इसका अर्थ है अणजंतात् प्रातिपदिकात् स्वार्थे अयि प्रत्ययो भवति स्त्रियाम विषय। स्त्री विषय होने पर क्या है? अणच प्रत्यांत कोई भी शब्द है, अणच प्रत्यांत यहीं पर विधान किया गया है, यहीं पर आता है, यहीं पर आ, जो हम पढ़ पढ़ रहे हैं। ऐसे पर स्वार्थे, स्वार्थे माने उसी शब्द के अर्थ में कोई नया अर्थ नहीं आएगा प्रत्यय का, उसी वो ही अर्थ रहेगा। तो क्या है? अई प्रत्ययो भवति, अई प्रत्यय हो जाता है। उदाहरण यहाँ पर भी दिए हैं, व्यावक्रोशी व्यावहासी, ठीक है। तो यहाँ पर अई प्रत्यय हो गया, ये समझ लीजिएगा, स्थिति थोड़ी सी वैसी है। अब ये अई प्रत्यय हो गया, व्यावक्रो व्यवक्रोश शब्द से अई हो गया, अब व्यवक्रोश अई ऐसा बन गया ये, ठीक है। ये अब व्यवक्रोश अई यहाँ पर क्या है, ये इसके परे रहते हैं, अई आ गया। यहाँ पर क्या है, यच्छी भम से भसंज्ञा हो गई है। क्या है, यच्छी भम, यहाँ दिखाया नहीं है, यच्छी भम से क्या हो गई, भसंज्ञा। भसंज्ञा होने से क्या है, यस्येति च, यस्येति च से आकार का लोप हो गया, जो ये का ये अणच के आकार था जो उसका लोप हो गया, तो ये हलंत हो गया। अब ये बन गया व्यवक्रोश आ। अब यहाँ पर क्या है, इस अणा, इस ऐ प्रत्यय को मान करके ये क्या है, इत है और तद्धित है, तो इसको मान करके क्या होता है, सबसे पहले तद्धितेषु चामादे से वृद्धि प्राप्त होती है। क्या होती है, तद्धितेषु चामादे से इस आ को वृद्धि प्राप्त होती है, अंग के आदि अच को वृद्धि प्राप्त होती है, इत इणित तद्धित प्रत्यय पर रहते हैं। परंतु इसका निषेध कर देता है न यवाभ्याम पदांताभ्याम पूर्वताभ्याम ऐच। ये क्या कहता है, ये क्या अभी बता, सूत्र बताऊंगा। ये यहां से क्या है, ऐचागम प्राप्त होता है। क्या है, ऐचागम, ऐसा ऐचागम यहां प्राप्त होता है इसको, यहां पर जो या या है, ठीक है। परंतु न यहाँ पर आगे एक सूत्र और, न कर्म व्यतिहारे, कर्म व्यतिहार यदि होगा, कर्म व्यतिहार में, कर्म व्यतिहार में वर्तमान जो शब्द है तो वहां पर ऐचागम नहीं होगा, तो नहीं होगा तो क्या होगी, वृद्धि होगी, तो वृद्धि हो जाती है। अब इन तीन सूत्रों को पहले आप वहां देखेंगे, ये आपके सातवें अध्याय के दूसरे पाद के अंत में देखिएगा, ये सूत्र है आपका, पहले इसको देखिएगा, तद्धितेषु चामादि। ये क्या कहता है, तद्धिते इति णिति च प्रत्यये परतो अंगस्या चामादेरचः स्थाने वृद्धिर्भवति। तद्धित प्रत्यय इत और णित कोई भी परे हो तो अंग का जो आदि अच है उसको वृद्धि हो जाती है। अब यहाँ पर तद्धित प्रत्यय क्या था हमारा, ऐ था।
ऐ था, इसके परे रहते जो व्यवक्रोश है, व्यवक्रोश, उसके व्य के आ को वृद्धि प्राप्त हो रही थी, ठीक है। इसका निषेध करने वाला सूत्र ये है, इसका अपवाद निषेध ये है, ये इसका ये ये तीसरे सातवें अध्याय के तीसरे पाद का तीसरा सूत्र है, वो दूसरा सातवें अध्याय के दूसरे पाद का है। ये क्या कहता है, न यवाभ्याम पदांताभ्याम पूर्व तो ताभ्याम ऐच। जितना ये पूरा समझ में अभी नहीं आएगा आपको, ये पूरा समझ में वही आएगा सातवें अध्याय में, पर जितना आ जाए समझ में उतना समझ लीजिए, कुछ पाठकों को समझ में भी आ सकता है, ठीक है। ये क्या कहता है, पदांताभ्याम यकार वकाराभ्याम उत्तरस्य अचाम आदेह अचः स्थाने वृद्धिर्न भवति इति णिति किति च तद्धिते परतः, ठीक है। ताभ्याम यकार वकाराभ्याम पूर्वौ तु क्रमात् ऐच आगमो भवतः, यकारात् ऐकारः वकारात् औकारः। अब समझ लीजिएगा क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जो तद्धितेषु चामादेशे और किति च एक सूत्र है इससे ऊपर दूसरे अध्याय सातवें अध्याय के दूसरे पाद के अंतिम अंतिम सूत्र हैं, तद्धितेषु चामादे किति च। कहते हैं उन दो सूत्रों से जो वृद्धि प्राप्त होती है, यदि वो वृद्धि इस प्रकार की स्थिति में प्राप्त होती है कि पदांताभ्याम यकार वकाराभ्याम उत्तर से च, माने पदांत यकार और वकार, क्या पदांत यकार और वकार के उत्तर जो अच है उसको तद्धितेषु चामादे और कितीच से यदि वृद्धि प्राप्त होती है तो कहते हैं वो वृद्धि नहीं होती है। परंतु क्या होता है, कहते हैं उस पदांत यकार और वकार ताभ्याम यकार और वकार से पहले, क्या यकार और वकार से पहले कहते हैं पूर्व, पूर्व में तो क्रमात्, माने यकार से पहले आई, आई चागम हो जाता आई, आई, और वकार होगा तो वकार से पूर्व औ आदेश हो जाएगा। अब इसको घटा लीजिएगा, ठीक है। अब यहां पर क्या था, यहां पर देख लीजिए सिद्धि में, यहां पर ये ऐ प्रत्यय इत है और व्यवक्रोश ये शब्द है, ठीक है।
अब यहाँ पर क्या है, आदि अच्छी यहाँ पर क्या मिल रहा है, अ मिल रहा है ये, और इससे पूर्व में क्या मिल रहा है, ये व और या, ठीक है जी। तो कहा कि ये जो या है, ध्यान रखेंगे, यहाँ पर ये व छूट रहा है एक, ध्यान रखेंगे ये व्या व, ये व छूट रहा है, ऐसा होना चाहिए व्यवक्रोश। यहाँ पर क्या है, जो व्य में ये जो या है, ये क्या है, पदांत है। क्या है, पदांत है। पदांत कैसे है, क्योंकि पहले क्या था, ये वी था, तो जब समास करते हैं तो स्वादि उत्पत्ति करनी पड़ेगी, यहाँ दिखाई नहीं है कुवती प्रादय से, परंतु यहाँ पर वी सु और अब सु ऐसे लाना पड़ेगा, तभी समास होगा, तभी समास होगा। लुक आदि होता है सब कुछ यहाँ दिखाया नहीं है, सीधा कर दिया है, तो का पूरा इतना नहीं दिखाते, जब कार्य कोई प्राप्त होता है तब दिखाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये इसका लुक होता है समास होने पर, सुपो धातु प्रातिपदिक योग से। प्रत्यालोप प्रत्यय, अभी इसको वी को क्या हो गया था, व्य हो गया, वह या एक कोण लग गया था। अब इसको प्रत्यालोप प्रत्यलक्षण मान करके ये जो भाग है इसकी क्या है, पद संज्ञा है, पद संज्ञा है भाई। प्रत्यालोप प्रत्यलक्षणम, ये वी को ई, ई था, ई को या हो गया, अब ये यहाँ पर सु था, उसके बाद में ये अब का है अ, ऐसा, ठीक है। तो ये पदांत यकार है। अब वृद्धि तद्धित श्यामादय से किसको प्राप्त हो रही है, इस वाले आ को यहाँ पर। तो पदांत यकार से, यहाँ यकार की घट रही है, वकार का नहीं घटेगा। पदांत यकार से उत्तर जो आ है उसको यदि इत और इत णित कित तद्धित प्रत्यय के पर्यत वृद्धि प्राप्त हो तो वो नहीं होती है, मना कर दिया, न पदांताभ्याम पूर्वताभ्याम ऐच नहीं, ठीक है। अब कहते हैं वृद्धि तो नहीं होती है, परंतु उस पदांत यकार से या वकार या यकार वक, यक, ये वाला पदांत में नहीं है, ये वाला है, तो पदांत में पदांत यकार से पूर्व में क्या हो जाता है, ऐच। तो यकार को ऐ, क्या यकार को आई, यकार से पूर्व आई और वकार से पूर्व औ, तो यहाँ यकार है, यकार, यहाँ पर क्या प्राप्त हुआ, प्राप्त होने लगा यहाँ पर एक आई ऐसा प्राप्त होने लगा। परंतु उसका भी निषेध करने वाला एक सूत्र है आगे, ना कर्म व्यतिहारे, कि कर्म व्यतिहार, कर्म व्यतिहार में यदि होगा, उसका अर्थ मैं दिखा दूंगा, कर्म व्यतिहार में ये वाला सूत्र नहीं लगता है, अर्थात निषेध नहीं होता, ऐचागम नहीं होता है।
नहीं होता है तो फिर क्या होगा? फिर यही वृद्धि हो जाएगी तद्धित शुचामादे तो वृद्धि हो जाती है तो ये व्या बन जाता है। इसका अर्थ तो देख लीजिएगा, ना कर्म व्यतिहारे, ये तीन सूत्र आपको यहाँ समझने पड़ते हैं, तब ये समझ में आता है। ये क्या कहता है? कर्म व्यतिहार अर्थे पूर्वेण यद उक्तम तन्न भवति। कहते हैं कर्म व्यतिहार अर्थ हो तो पूर्व से पूर्व में माने, इससे पूर्व में ये वाला सूत्र है, इससे पूर्व में ये वाला सूत्र है, तो इससे जो कहा वो नहीं होता है, निषेध हो गया, क्योंकि कर्म व्यतिहार में प्रत्यय आया है, ये शब्द कर्म व्यतिहार में आया है, नहीं होता है, बस निषेध हो गया, तो फिर बाद में तद्धित शुचामादि लग करके वृद्धि हो जाती है। ये बस ये इतनी सिद्धि करनी है आपको। तो वृद्धि हो गई इससे, तो आ हो गया व्या व क्रोश, ऐसा बन गया। स्वातद कृत तद्धित समासा तद्धित है प्रातिपदिक संज्ञा। प्रातिपदिक संज्ञा होने के बाद में क्या हो जाएगा? ये स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग में यहाँ पर आया था अणचा स्त्रिया मई, ये स्त्रीलिंग में बनाना पड़ेगा तभी होगा। तो स्त्रीलिंग में होने से क्या है कि ये कैसा प्रत्यय है, ये कैसा है, ऐ प्रत्यय है, ये इत प्रत्यय है। तो टिड्ढाणई, तो यहाँ पर क्या ऐ, ऐ प्रत्यय ले लिया, ऐ, तो ऐ, ऐ प्रत्यांत शब्द से स्त्रीलिंग में क्या हो जाता है, गीप हो जाता है, गीप हो गया। यच्ची भम से बसंज्ञा है, एस से ती से लोप हो जाएगा इसका, फिर दोबारा इसका भी लोप हो जाएगा और मी का ही बचेगा, तूल आ जाएगा, हलगे आदि लोप हो जाएगा इसका भी, तो क्या बन जाएगा, व्यावक्रोशी। सिद्धि बड़ी है पर आपको ये करनी पड़ेगी एक बार, ठीक है। तो ये ऐसे बनेगा व्यावक्रोशी स्त्रीलिंग में। इसी प्रकार से लिख अक्षर विन्यास धातु से व्यावलेखी बनाना है आपको, सब कुछ वही है, वी अब और यहाँ, यहाँ कृष धातु थी, यहाँ पर लिख धातु है बस, बाकी सब कुछ समान है। ये सिद्धि आपको ऐसे ही लिख करके बनानी है, ये आपको गृहकार्य दे रहा हूं मैं, ठीक है। ऐसे ही आपस में मिलकर लिखना, हंसे, ये हस धातु से हंसे हंसने से व्यावहासी, हस धातु आ जाए, सब कुछ समान है, आपस में मिलकर हंसना। ये आपको दो सिद्धि लिखनी है, लिखने का कार्य दे रहा हूं आपको, तभी ये पक्की होगी आपको, ठीक है। चलिए ये सिद्धि थोड़ी सी आ, इसके अंदर एक ये सूत्र है, ये सूत्र, ये सूत्र, ये सूत्र मैंने आपको बता दिए, पुस्तक में देखिएगा, वहां देखिएगा, ठीक है। चलिए।
अभिविधौ भाव इनुण। अभिविधौ सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम भावे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम इनुण प्रथमा व्यक्ति एक वचनांतम। अनुवृत्ति धातोः प्रत्ययः परश्च। अर्थः अभिविधि अर्थात अभिव्याप्ति। अभिव्याप्ति। तस्यां गम्यमानायां भावे धातोर धातोर्णुण प्रत्ययो भवति। कहते हैं अभिव्याप्ति गम्यमान हो रही हो तो भाव में, यहाँ भाव आ गया ऊपर से, इसलिए जो कर्त भिन्न कारके संज्ञायाम भावे हट जाएगा अपने आप, क्योंकि यहाँ पर अर्थ विशेष अलग से दिया भाव। ठीक है, भाव ऊपर से आ रहा था, परंतु उस भाव के साथ साथ में क्या कर्तरी कर्त भिन्न कार के अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भी आ रहा था, तो उसको हटाने के लिए या वो नहीं आए इसमें, तो भाव अकेले में ही होता है ये प्रत्यय। क्या है, गम धातु धातु से इनुण प्रत्यय होता है। सांकूटिनम सांराविणम, ठीक है, सांकूटनम चारों ओर से जलाना अर्थ होता है, सांराविणम चारों तरफ से चिल्लाना ये अर्थ होता है, ठीक है। तो अभिव्याप्ति माने सब तरफ से, सब तरफ से अर्थ गम्यमान हो रहा है। आइएगा तो इन्होंने प्रत्यय का है। अब इसकी सिद्धियां, इसमें भी सिद्धियां, ये सिद्धियां कर लेते हैं आज, चलो आज सिद्धि सिद्धि कर लेते हैं। सांकूटनम चारों तरफ से जलाना, कूट दाहे धातु है, भूवादय धातवाह, अभिविधौ भाव इनुण से इनुण प्रत्यय हो गया, इनुण का इन बचता है और कूट, कूट है, कूट इन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, सम पूर्वक आ जाता है, सम लग उपसर्ग लग जाता है, तो कोगति प्रादया सम सु, यहाँ पर भी ऐसा सु दिखा दीजिएगा, ठीक है। सम सु कोगति प्रादय से समास आदि होकर के लुक आदि हो जाएगा, पूरा सारी प्रक्रिया हो जाएगी पूर्ववत, तो क्या बनेगा, समकूटिन, ऐसा बन गया। और अब यहाँ समकूटिन बन गया, कृतद्धित समासाश्च, तो इसकी क्या है, ये कृत प्रत्यय है, इन प्रत्यय कैसा है, कृत, तो प्रातिपदिक संज्ञा हो गई इसकी, क्या हो गई, प्रातिपदिक।
ऐसे ही प्रातिपदिक संज्ञा यहाँ पर भी होगी, ध्यान देंगे। यहाँ पर अणचा स्त्री अमई, यहाँ पर क्या है, दिखाया नहीं है, छूट रहा है। यहाँ पर ये अणच जो ये प्रत्यय आया है, अणच प्रत्यय, अणच प्रत्ययांत की प्रातिपदिक संज्ञा होने के बाद में ये अण ऐ प्रत्यय आएगा, ठीक है। यहाँ पर भी लगा लीजिएगा कृत समास पर बाद में भी लगेगा। तो ये हो गया आपका यहाँ पर, तो प्रातिपदिक संज्ञा हो गई। प्रातिपदिक के अधिकार में क्या है, आणे नुणः, पाँचवें अध्याय के चौथे पाद का पंद्रहवां सूत्र है। क्या सूत्र है? आणे नुणः, आणे नुणः प्रत्ययपरश्च। ये आणे, इसका अर्थ देख लीजिएगा पहले, तब आ, समझ में आएगा। आणे नुणः ये प्रत्यय, ये सूत्र वही है पाँचवें अध्याय के चौथे पाद में। इनुणंतात् प्रातिपदिकात् स्वार्थे अण प्रत्ययो भवति। अणिनुणा क्या कहता है कि जो इनुण प्रत्यांत है, इनुण प्रत्यांत जो भी कोई प्रातिपदिक है उससे स्वार्थ में माने उसी के अर्थ को कहने के लिए अण प्रत्यय होता है। अण, कोई नया अर्थ नहीं आता, उदाहरण यही लिए यहाँ पर, ठीक है। अब देखिएगा तो यहाँ पर क्या है, ये इनुण प्रत्यांत शब्द है, ये इनुण प्रत्यांत शब्द है। तो समकूटिन यहाँ पर क्या है, अनुणा अनुणा से स्वार्थ में इसी के अर्थ को कहने के लिए अण प्रत्यय आ गया, अण की संज्ञा हो जाएगी। यहाँ पर क्या है, यच्ची बम, यच्ची बम से इसकी भसंज्ञा है, इसके परे रहते भस्या, भस्य के अधिकार में नस्तद्धिते, नस्तद्धिते कहता है तद्धित के परे रहते भसंजक अंग के नकारांत जो भसंजक अंग है उसके टी का लोप हो जाता है। तो टी भाग का लोप अण परे रहते प्राप्त हुआ, माने इसके परे रहते लोप प्राप्त हुआ। अब इसका निषेध कर देता है ये टी का लोप नहीं होगा, इनण यन पत्ते, ठीक है। ये क्या कहता, ये कहता है कि इनण प्रत्यय, यहां पर अर्थ देख लीजिएगा पूरा, छठवें अध्याय के चौथे पाद का एक सौ चौसठवां सूत्र है ये। ये कहता है अनपत्यार्थे अणि परतः इनंत इनंतम भसंजकम अंगम प्रकृत्या भवति, माने अपत्य अर्थ से भिन्न अर्थ वाला कोई अण प्रत्यय परे हो तो जो इन अंग, इन भसंजक अंग है, इनंत है, इन्नंत है, इनंत वाला, उसका टीका लोप नहीं होता है, वो वैसा का वैसा ही रहता है, प्रकृति भाव रह हो जाता है।
अब क्या है, यहाँ पर देखिएगा, ये जो क्या है, अण प्रत्यय अपत्य अर्थ में नहीं आया, ये स्वार्थ में आया है। और ये इन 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 अंत वाला भसंजक अंग है तो यहाँ पर प्रकृति भाव होगा, टीका लोप नहीं हुआ। फिर तद्दितेषु चामादेश से यहाँ पर क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगी, आदि अचमन ये सो अंग है तो सम का अ स का अ वृद्धि हो जाएगी। फिर मौनुस्वारा से म को अनुस्वार हो जाएगा, ठीक है, तो सांकूटिन ऐसा बन गया। क्या बन गया? सांकूटिन। और अब स्वादि उत्पत्ति करेंगे, सु आ जाएगा, नपुंसकलिंग है ये, सु को अम हो जाएगा अतो अम से, और अमी पूर्वा से पूर्व होकर के सांकूटिनम ये बन गया। बन गया सांकूटनम। तो सांकूटनम का अर्थ होगा चारों ओर से चिल्लाना। तो ये सिद्धि करनी है आपको ध्यान से, ठीक है। बाकी इसमें सब मोटा मोटा बता दिया आप। और इसी प्रकार से क्या है, रू धातु है, रू, ये कूट धातु, ये रू धातु से इन्होंने प्रत्यय परे रहते हैं, इन्होंने करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अचो से वृद्धि हो जाएगी और रा, राउ बन जाएगा, आवादेश हो जाएगा, राब राबिन बन जाएगा, आवादेश होकर के राबिन बन गया, ठीक है। और संपूर्वक है, ठीक है, तो संपूर्वक फिर सारा कुछ ऐसे बना लेंगे, ये सारे सूत्र लगेंगे, ए, तो राबिन बन जाएगा, राब संपूर्ण समास हो जाएगा कुगति प्रादय से, और फिर अणि नुणा से अणप्रत्यय हो जाएगा, नस तद्धित आदि से प्राप्त होकर इन प्रत्यय से निषेध हो जाएगा, तद्धित से चामादे से वृद्धि होकर के तान राविणम बन जाएगा। ये आपको लिखना है, चारों ओर से शोर करना की सिद्धि जाने। यहाँ पर जो ना है इसको अणत्व हो जाएगा, हो जाएगा अटकुपांग नुम व्यवाय से अणा हो जाएगा, बस इतना और विशेष है। तो ये आपकी सिद्धि बन जाएगी सान राविणम और सांकुटिनम, ठीक है। तो ये दो उदाहरण, इन दोनों उदाहरणों की आपको सिद्धि करनी है, बस इतना ही पढ़ाऊंगा आज। पढ़ाने को तो बहुत आगे भी पढ़ा सकते हैं, सरल है वैसे। आगे ये ही मुख्य रूप से दो सूत्र थे आपके जिनकी सिद्धियां थी, ठीक है। चलिएगा आगे पढ़ लेते हैं, अब सरल है, अब इसमें कुछ सिद्धियां नहीं करनी है आपको, सिद्धियां उनकी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं, पंद्रह मिनट। आक्रोशे वन्योर ग्रह, आक्रोशे सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, अवन्योः सप्तमी व्यक्ति द्विवचनांतम, ग्रह पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, समासः।
अवश्च निश्च अवनीतयोः अवन्योः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति अकर्तरी च कारके संज्ञायाम भावे घई धातोः प्रत्ययः परश्च इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ अवनी इत्येतयोरुपपदयोराक्रोशे गम्यमाने ग्रह धातोः कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायाम विषये भावे च घई प्रत्ययो भवति। अव और नी इन उपसर्ग पूर्वक आक्रोश माने गुस्सा गम्यमान हो रहा हो तो क्या है, ग्रह धातु से कर्ता भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव में क्या होता है, घई प्रत्यय हो जाता है। तो अवग्राहो दुष्टः ते भूयात, तो यहाँ गुस्सा गम्यमान हो रहा है, हे दुष्ट तेरा अभिभव हो जाए, तू हार जाए, है, ठीक है। निग्राहो दुष्टः ते भूयात, हे दुष्ट तेरा बाध हो जाए, तेरे सारे काम रुक जाए। गुस्सा में कोई कह रहा है तो आक्रोश गम्यमान हो रहा है। यहां पर क्या है, ये ग्रह धातु है, तो जो ये जो सूत्र था आपका ग्रह धातु से जो अप्रत्यय, अप्रत्यय की प्राप्ति थी, ग्राह व्री द्रि निश्चगमश्च, ये अप का ये अपवाद है। यदि आक्रोश गम्यमान होगा, बी और अपूर्वक धातु का प्रयोग होगा ग्रह का, तो उससे अप नहीं होगा, क्या होगा, घई होगा, तो घई कर दिया है। सिद्धि में कुछ भी विशेष नहीं है, अब पूर्वक ग्रह और यहाँ तो पता है ऐसे वृद्धि हो गई है, यहाँ पर नी, यहाँ पर भी वृद्धि हो गई नी पूर्वक, ठीक है। चलिएगा, प्रे लिप्सायाम, प्रे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, लिप्सायाम सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, अनुवृत्ति। ग्रह अकर्तरी च कारके संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्ययः परश्च। अर्थः लिप्सायाम लब्धुम इच्छायाम गम्यमानायाम प्रपूर्वात् ग्रह धातोर घई प्रत्ययो भवति कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायाम विषये भावे च। <laughs> ठीक है, कहते हैं लिप्सायाम, लिप्सा का अर्थ आपको पता ही है, लब्धुम इच्छायाम, प्राप्त करने की इच्छा होने पर गम्यमान हो रही हो, तो प्रपूर्व ग्रह धातु से घई प्रत्यय होता है जी, कर्त भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव विषय में। तो यहां पर भी वही सूत्र था जो ये ग्रह वृ ग्रह वृद्रि निश्चगमश्च, इससे अप अप्राप्त हो रहा था उसका निषेध कर दिया। ये लिप्सा गम्यमान हो रही है प्रपूर्वक तो उससे घई होता है। तो पात्र प्रग्राहेण चरति भिक्षुको अन्नार्थी, ध्रुव प्रगाहेण चरति द्विजो दक्षिणार्थी।
इसका अर्थ है पात्र को हाथ में लेकर के घूमता है भिक्षुक। क्या लेने के लिए पात्र? उसको इच्छा क्या है, लिप्सा क्या है, अन्न मिल जाए, कुछ खाने के लिए मिल जाए, भाई दे दो। <laughs> ठीक है, तो यहाँ इसमें हो गया। पहले ये है आपका प्रग्राह बन जाएगा, क्या बन जाएगा? प्रग्राह, प्रपूर्वक वृद्धि। फिर पात्र के साथ में प्रग्राह का समास हो जाएगा, पात्रस्य प्रग्राह, पात्र पात्र प्रग्राह, प्रग्राह तेन पात्र प्रग्राहेण, तृतीया विभक्ति आ जाएगी, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ श्रुव के साथ में भी षष्ठी समास हो जाएगा, तो श्रुवो प्रग्राहेण चरति द्विजो दक्षिणार्थी। तो एक जो कोई आ, ब्राह्मण है वो हाथ में सुरबा और कटोरा लेके घूम रहा है, कोई हवन करा ले, और उसको प्राप्त क्या चाहिए, क्या दक्षिणा, कोई हवन कर दे, हवन करा लेगा तो दक्षिणा मिल जाएगी। <laughs> ठीक है, तो वो सुरबा लेके घूम रहा है, तो वही है श्रुव प्रग्रहाय प्रग्राहेण चरति दुजो दक्षिणार्थी, दक्षिणा का लोभी व्यक्ति क्या है, सुरबा लेके घूम रहा है, कोई यज्ञ करा लो जी। तो ये हो गया। तो यहाँ पर भी ऐसी श्रुवस्य प्रग्राह श्रुव प्रग्राह तेन श्रुव प्रग्राहेण लिखा हुआ है हिंदी में, गुरुजी ने एकदम साफ साफ लिख दिया है, कोई परेशानी नहीं है। अन्न चाहने वाला भिक्षु अन्न का पात्र लिए विचरता है, दक्षिणा चाहने वाला द्विज द्विज ब्रुव, ये ये द्विज है केवल, ब्रुव नहीं, द्विज श्रुव लेकर घूमता है, ठीक है। उदाहरण में वृद्धि आदि प्रग्राह बन जाएगा, पात्र और श्रुव के साथ में षष्ठी तत्पुरुष समास हो जाएगा। चलिए, परौ यज्ञे, परौ सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, यज्ञे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, अनुवृत्ति ग्रह कर्तरी च कारके संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्च। अर्थः यज्ञ विषये परिपूर्वात् ग्रह धातोर् घञ् प्रत्ययो भवति कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायाम विषये भावे च। कहते हैं यज्ञ विषय, यदि यज्ञ का विषय गम्यमान हो रहा हो तो परिपूर्वक ग्रह धातु से घई प्रत्यय होता है कर्ता भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव में। ये भी ग्रह दृष्ट निष्ठगमश्च से भी क्या है, अप्राप्ति में घई का विधान कर दिया। तो उत्तर परिग्राह, तो उत्तर परिग्राह का अर्थ यहाँ पर गुरुजी ने दिया है कि दर्श पौर्णमास यज्ञ में उत्तर वेदी के निर्माण को उत्तर परिग्राह कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या है, परिग्राह बना लेंगे पहले और उत्तर के साथ में षष्ठी तत्पुरुष समास हो जाए, उत्तरस्य ग्राह उत्तर ग्राह।
तो यहाँ पर परिग्रह दर्श पौर्णमास ये प्राचीन काल में हुआ करते थे, वर्तमान में दक्षिण दक्षिण भारत में होते हैं, उत्तर भारत में तो जानता भी नहीं कोई, ठीक है। तो जो दर्श पौर्णमास होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए जो यज्ञ की वेदी है उसको ही यहाँ पर उत्तर परिग्रह कहा है, उत्तर वेदी के निर्माण को। चलिएगा, तो ये हो गया, आ जाइएगा। नौ व्री धान्य, नौ सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम व्री लुप्त पंचम्यंत निर्देश। व्री में पंचमी होनी चाहिए तो लुप्त करके पढ़ दिया है। महर्षि पांडे जी मनमौजी है। <laughs> मनमौजी नहीं है, ये प्राचीन आचार्यों के उन्होंने कुछ सूत्र ऐसे के ऐसे ही उठा लिए हैं, ठीक है। अब उन्होंने सोचा चलो यहाँ पर ऐसे ही काम चल जाएगा, ठीक है। धान्य सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम अनुवृत्ति अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्च की अनुवृत्ति। अर्थ व्रीति व्रिंग व्रियो सामान्येन ग्रहणम। व्री से यहाँ पर ब्रिंग का भी ले सकते हैं, ब्री दोनों धातु का ग्रहण है। निपूर्वात ब्रिय इत्येतस्मात् धातो धान्य अर्थे कर्तभिन्नकार के संज्ञायाम विषय भावे च घई प्रत्ययो भवति। क्या कहते हैं महाराज गुरुजी? गुरुजी कहते हैं कि व्री धातु, हाँ, अन्य पूर्वक व्री धातु से धान्य अर्थ, धान्य माने अन्न को कहना अर्थ हो तो कर्ता भिन्न कारक विषय में, संज्ञा विषय में और घई भाव में घई प्रत्यय हो जाता। तो निवाराह व्रीहयः, तो यहाँ नी पूर्वक है, व्री धातु से घई हो गया है, धान्य विषय व्रीहि, व्रीहि माने चावल, तो चावल भी धान्य है एक तरह से। तो यहाँ पर व्री धातु से नी पूरा नी वार बन जाएगा। और यहाँ पर ये भी ग्रह वृद्धि निष्कमश्च से अप अप्राप्तता उसका ये अपवाद कह दिया, ठीक है। यहाँ व्री पड़ा हुआ है इसमें, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर एक सूत्र और लगेगा, उपसर्ग से घई मनुष्य बहुलम, ठीक है। षष्ठ छठवें अध्याय के तीसरे पाद का एक सौ इक्कीसवां सूत्र है। तो यहाँ उपसर्ग को क्या हो जाएगा, घई प्रत्यय के परे रहते हैं बहुल करके दीर्घ हो गया है, तो नी को नी हो गया, तो नी बारह ये विसर्ग है, संधि में हट जाता है, तो बहुवचन में जैसा आ जाएगा और प्रथम पुरुष वर्ण करके नी बारह बन जाएगा। चलिएगा, बिल्कुल सरल है।
उदि श्रेयति यौति पूद्रुवः, उदि सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम, श्रयति यौति पूद्रुवः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। श्रयतिश्च यौतिश्च पूश्च दृश्च श्रयति यौति पूद्रु, तस्मात् श्रयति यौति पूद्रुवः समारो द्वंद्वः। अनुवृत्ति। अकर्तरी च कारके संज्ञायां भावे घई धातोः प्रत्ययः परश्च। इनके अनुवृत्ति आ रही है जी। अर्थः उत्पूर्वेभ्यः she you पू द्रु इत्येतेभ्यो धातुभ्यः कर्तृभिन्ने कारके संज्ञायां भावे च घई प्रत्ययो भवति। कहते हैं उत्पूर्वक श्री धातु हो या यु धातु हो या पू हो या ध्रु हो, इन धातुओं से कर्ता भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव विषय में कहीं प्रत्यय हो जाता है। तो इसमें क्या है, श्री धातु से तो एरच से अच प्राप्त था, उसका ये अपवाद है। और यु पू ध्रु इनसे क्या है, उकारांत है, तो री दोरप से अप्राप्त था, उसका अपवाद है। ठीक है, तो गई कह दिया इन्होंने यहाँ पर उत्पूर्वक होगा तो उदाहरण दिया यहाँ पर गुरुजी ने, उच्छ्रायः उद्यावः उत्पावः उद्रावः। ठीक है, कुछ नहीं है यहाँ पर, इसमें थोड़ा सा विशेष है, उत्पूर्वक है ये, आ, उद उदपूर्वक ये आपकी श्री धातु है, वृद्धि हो जाएगी, श्राय बन जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाए, ये हो जाएगा। पहले तो उत और श्राय, यहाँ स्तोष्णा से स्तुत हो जाएगा, इसको क्या हो जाएगा, च। ठीक है, और फिर शश छोटी, शश छोटी से इस श को क्या हो जाएगा, छ हो जाएगा, बस इतना समझ लीजिएगा आप, बस शश छोटी। ठीक है, श को छ हो रहा है, अटके परे रहते, अट माने ये आ, ये अट प्रत्याहार में रा आ रहा है, र के परे रहते क्या हो रहा है, शश छोटी से यहाँ पर श को छ हो गया, तो क्या बन जाएगा, उच्छ्राया बन जाएगा बस। उद्यावा यहाँ तो या यू है, वृद्धि हो जाएगी, अचोणति सब जगह वृद्धि हो जाएगी, आय और आव आव आदेश हो जाएंगे और मिल जाएगा, तो उद्यावा उत्पावा उद्रावा बन गया। ठीक है, अर्थ दिया है उच्छ्राया ऊंचाई, उद्यावा ये भाव में इकट्ठा करना, ये भी भाव में, उत्पावह यज्ञ पात्रों का संस्कार विशेष, ये भी भाव में, उद्रावा भागना, ये भी भाव में है। सभी भाव में ही उदाहरण दे दिए यहाँ पर। क्या लिखा हुआ हमने बता दिया, एरच और रीतोरप से अप्राप्त, अप और अच प्राप्त थे तो उसका निषेध कर दिया। चलिएगा एक सूत्र और पढ़ते हैं, फिर आगे की कक्षा में पढ़ेंगे।
विभाषांग विभाषांगी रूप्लुवोः विभाषा प्रथमा व्यक्ति एवचनांतम आंगी सप्तमी व्यक्ति एवचनांतम रुप्लुवोः षष्ठी व्यक्ति द्विवचनांतम। समासः। रुश्च प्लुश्च रूप्लु या रुप्लुवौ, ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। और तयोः रुप्लुवोः इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति अकर्तरी चकार के संज्ञायाम भावे घई धातो प्रत्यय परश्च, ठीक है। यह समास मैंने ऐसे बताया आपको, आप यहाँ पर विग्रह कैसे करेंगे फिर दोबारा बता देता हूं मैं, अब शीघ्रता से इसलिए बता देता हूं क्योंकि अब आपको बहुत हो गया बताते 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 बताते, बार बार बोलते बोलते, अब तो मैं यही विचार करता हूं कि आपको आ ही गया होगा अब तो, इसलिए फिर थोड़ी सी जल्दी से बोल देता हूं। और फिर ध्यान आता है कि भाई कहीं आपकी समझ में नहीं आया हो तो फिर आप संशय में फंस जाएंगे, फिर दोबारा मैं बताता हूं उसको खोल करके। आप इसको रुश्चा प्लुश्चा रूप्लू और तयो रुप्लुओ हो ऐसा भी बना सकते हैं, और दूसरे प्रकार से ऐसे बना सकते हैं रुश्चा प्लुश्चा रुप्लुवौ और तयो रुप्लुवो, दोनों प्रकार से बना सकते हैं, ठीक है। विग्रह अर्थ आंग उपपदे माना आंगी उपपदे रूप्लु इत्येताभ्याम धातुभ्याम कर्त भिन्ने कारके संज्ञायाम भावे च विभाषा घई प्रत्ययो भवति। कहते हैं आंग के ऊपर रहते हुए रू धातु अथवा प्लु धातु इनसे कर्ता भिन्न कारक संज्ञा विषय में और भाव विषय में विकल्प करके घई होता है। पक्ष में क्या प्राप्त था? री दोरप से अप्राप्त था तो अप हो जाएगा, तो आरावह आरवह ये घई हो गया, वृद्धि हो गई है तो आरावा बन गया, या अप हो गया री दोरप से तो ये हो गया, ठीक है। आप लावह, ठीक है, आप लावह और आप लवा ये घई का ये है। यहां पर क्या था, एक सूत्र हमने पढ़ा था उपसर्गे रुबह, क्या है ये सूत्र पढ़ा था उपसर्गे रुबह। पहले री दोरप से क्या प्राप्त था? री दोरप से अप्राप्त था। क्रम से आते हैं, चलिएगा। सबसे पहले तो क्या प्राप्त था यहां पर? भावे और अकर्तरी कार के संज्ञायाम से घई प्राप्त था, उसका अपवाद है री दोरप से, फिर क्या है रू धातु से ये उवर्णांत है तो अप्राप्त हो रहा था, परंतु फिर इसका भी अपवाद ये बना दिया था उपसर्ग रुबा, यदि उपसर्ग पूर्व रू धातु होगी तो उससे घई होता है फिर दोबारा।
परंतु अब इसका भी विकल्प कर दिया कि उपसर्गों में यदि आंग उपसर्ग होगा तो रू धातु को विकल्प से घई होगा, पक्ष में क्या होगा? अप होगा। इस क्रम से समझ लीजिएगा, ठीक है? तो ये बन जाएंगे उदाहरण आपके, ठीक है? आरावह एक प्रकार की आवाज, आरवह ये भी आपलावह स्नान या डुबकी मारना, ठीक है? तो ये चलिएगा, आज की कक्षा में भी हमने दस सूत्र पढ़े हैं, परंतु ध्यान रखेंगे आपको सिद्धियां करनी है, जो मैंने सिद्धियां बताई हैं, अभिविध अभि विधौ भाविनुण और कर्म व्यतिहारेण च स्त्रियाम, तो उसमें जो सिद्धियां आई हैं उनको जरूर लिख लेना एक बार, ठीक है? ये कोई विद्वान आपको पूछ सकता है, इसलिए मैं बता रहा हूं, ठीक है? चलिए, सर्वेभ्यो नमः।